Hello dear learners, welcome to MGSEC English Classes. ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है Synthesis. Synthesis में अगला आज सेकेंड लेसन मतलब सेकेंड लेक्चर होगा Synthesis का। ठीक है, इससे पहले हम लोग Synthesis में कंपाउंड सेंटेंस पढ़ चुके हैं। ठीक, तो कंपाउंड सेंटेंस पढ़ चुके हैं, तो अब क्या पढ़ना है हमको? अब हमको पढ़ना है Simple sentence. कौन सा सेंटेंस? Simple sentence. तो what is simple sentence पहले भी बता चुके हैं। इसमें क्या होता है, एक ही मेन वर्ब्स हो। ठीक है, मेन वर्ब कितने हो? एक हो। मेन वर्ब को और क्या नाम से जानते हैं? फाइनाइट वर्ब, प्रिंसिपल वर्ब। ठीक है, मुख्य वर्ब हिंदी में क्या बोलते हैं? जो मेन वर्ब है, मुख्य वर्ब है, वो क्या होना चाहिए? एक होना चाहिए। मुख्य वर्ब, मेन वर्ब जो है वो अगर एक है तो वह सेंटेंस की सेंटेंस मतलब किस सेंटेंस में कहलाएगा? Simple sentence होगा। ठीक, तो अब हम पढ़ेंगे इसमें कि Simple sentence को क्या क्या यूज़ करके हम Simple sentence में कन्वर्ट कर सकते हैं। Simple sentence को जोड़ने के लिए बेसिकली हम जानते हैं कि Participle का प्रयोग कर सकते हैं, नॉमिनेटिव एब्सोल्यूट का प्रयोग कर सकते हैं, इन्फिनेटिव का प्रयोग कर सकते हैं, जिरंड का प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है, प्रीपोजिशन का प्रयोग कर सकते हैं, एडजेक्टिव का प्रयोग कर सकते हैं, केस इन अपोजिशन का प्रयोग कर सकते हैं। तो बहुत सारे तरीके हैं। तो सबसे पहला हम पढ़ेंगे फर्स्ट। ठीक, पहला क्या है, किसका प्रयोग करके? बाय यूजिंग Participle. ठीक, बाय यूजिंग Participle. ठीक, तो what is Participle? जैसे अगर हमको कुछ पढ़ना है तो उसके बारे में पहले जान लें। जैसे हमने Synthesis पढ़ा तो Synthesis को जाना कि what is synthesis, combination of two or more than two simple sentences into one compound, simple और complex sentence is called synthesis. तो what is simple sentence? A sentence which has only one finite verb और वन मेन वर्ब और वन प्रिंसिपल वर्ब। ठीक, मतलब Synthesis क्या होता है? दो या दो से अधिक Simple सेंटेंसेस को जोड़ करके, दो या दो से अधिक Simple सेंटेंसेस को जोड़ करके एक Simple sentence बदलना, एक कंपाउंड सेंटेंस में बदलना या एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में बदलना Synthesis कहलाता है। Synthesis का मतलब क्या होता है? जोड़ या संश्लेषण। इसके पहले वाली वीडियो में हम बता चुके हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, Simple sentence क्या होता है उसके बारे में भी हम बता चुके हैं। Simple sentence क्या होता है? जिसमें एक मेन वर्ब हो। अब Simple sentence में जोड़ने के लिए हमारा जो पहला यूज है वो किसका प्रयोग करेंगे हम? Participle. तो इसमें अब हम Participle पढ़ लें कि Participle क्या होता है। तो Participle जो होता है वो क्या होता है? वर्ब होता है। क्या होता है? वर्ब होता है जो एडजेक्टिव क्या काम करता है? एडजेक्टिव या एडवर्ब, एडजेक्टिव या एडवर्ब का क्या करता है?
कार्य करता है, ठीक है। Participle क्या होता है? वर्ब होता है जो एडजेक्टिव और एडवर्ब का कार्य करता है, ठीक है। तो Participle कितने टाइप के होते हैं? थ्री टाइप्स के होते हैं, ठीक है। कितने टाइप्स के होते हैं? थ्री टाइप्स के। कौन कौन? तो पहला है प्रेजेंट Participle. कौन सा Participle? प्रेजेंट Participle, ठीक है। साइज सही है ना। दूसरा है पास्ट Participle, ठीक। और थर्ड है परफेक्ट Participle. कौन सा Participle? परफेक्ट Participle, ठीक। ये तीनों हो गए Participle के प्रकार, ठीक। तो प्रेजेंट Participle कैसे जानेंगे हम, क्या कैसे बदलते हैं? वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ देने से क्या बन जाता है? प्रेजेंट Participle बन जाता है। पास्ट Participle क्या होता है? वर्ब का थर्ड फॉर्म, यानी कि वर्ब के थर्ड फॉर्म को हम क्या कहते हैं? पास्ट Participle कहते हैं। परफेक्ट Participle क्या होता है? हैविंग प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ठीक है। हैविंग प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म को क्या कहते हैं? पास्ट Participle कहते हैं। अब एक्चुअली इसका वीडियो हम आजकल में डाल देते, लेकिन जो वीडियो बनाए थे वो मुझी से डिलीट हो गया, ठीक है। तो डिलीट होने की वजह से इस वीडियो को फिर से दोबारा से बनाना पड़ रहा है, ठीक। तो देखिए फिर प्रेजेंट Participle कैसे हम जानेंगे कि कोई जो सेंटेंस दिया हुआ है कि उसको प्रेजेंट में बदलना है या पास्ट का प्रयोग करना है या परफेक्ट का प्रयोग करना है, ठीक है। यही प्रॉब्लम है कि अगर सेंटेंस दिया है और हम जान रहे हैं कि इसको सिंपल में बदलना है तो कैसे जानेंगे हम Participle का प्रयोग करना है और किस Participle का प्रयोग करना है, प्रेजेंट का, पास्ट का, फ्यूचर का, सॉरी परफेक्ट का, तीनों Participle में कौन सा Participle हम यूज़ करेंगे, ठीक है। अब उसके लिए हम थोड़ा सा समझ लेते हैं क्या है। जैसे अगर हम परफेक्ट Participle की बात करें तो जो first action, first action and, इसको हम क्या बोलते हैं? एंड, ठीक है। Second action, first action and second action में क्या हो, में टाइम लगे, यानी कि पहले कार्य और दूसरे कार्य के बीच में क्या लगना चाहिए? टाइम लगना चाहिए। तब वो कौन सा Participle हम यूज करेंगे? Perfect participle. Past participle क्या होता है? पास्ट का मतलब ही होता है बीता हुआ। पास्ट का मतलब क्या हो गया? बीता हुआ। और पास्ट Participle जो होता है वो पास्ट ऑफ पास्ट होता है। पास्ट Participle का मतलब क्या होता है? वह पास्ट का भी पास्ट होता है, जो पास्ट से भी पहले हो चुका हो, ऐसे काम को हम क्या कहते हैं? Past participle. और पास्ट Participle का प्रयोग हमेशा उसी नाउन से पहले करते हैं, नाउन से पहले जिसकी वह, जिसको वह क्या करे, क्वालिफाई करे। क्वालिफाई करे मतलब जिसकी वह विशेषता बताए, ठीक है। उसी के पहले हम क्या करते हैं, पास्ट Participle का use करते हैं, ठीक। ध्यान रखिए, बचा क्या, प्रेजेंट Participle. प्रेजेंट Participle में दो कंडीशन आ जाते हैं। कौन से? दो कंडीशन। पहला तो फर्स्ट एंड सेकेंड एक्शन क्या हो, साथ साथ हो। तो अगर फर्स्ट और सेकंड दोनों एक्शन क्या हो, साथ साथ हो रहा हो, तो प्रेजेंट Participle का प्रयोग कहाँ करते हैं, ऑब्जेक्ट के बाद, ऑब्जेक्ट के बाद। दूसरा कंडीशन क्या है कि अगर पहले क्या, पहला कंडीशन क्या है, फर्स्ट और सेकंड एक्शन क्या हो, साथ साथ हो, तो क्या करेंगे, प्रेजेंट Participle का प्रयोग हम ऑब्जेक्ट के बाद करेंगे। दूसरा कंडीशन क्या है, फर्स्ट एक्शन के तुरंत बाद, फर्स्ट एक्शन के तुरंत बाद क्या हो, सेकंड एक्शन हो, तब क्या करेंगे हम, Participle का प्रयोग, प्रेजेंट Participle का प्रयोग कहाँ करते हैं, शुरू में, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो परफेक्ट Participle का भी प्रयोग कहाँ होता है, परफेक्ट Participle का भी प्रयोग करते हैं शुरू में, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। यानी कि अगर कोई आपसे पूछे कि प्रेजेंट Participle का use कब करेंगे, पास्ट Participle का use कब करेंगे और परफेक्ट Participle का use कब करेंगे, तो ध्यान से देखिएगा, प्रेजेंट Participle होता है जब वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ने से बनता है, ठीक। पास्ट Participle क्या होता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म होता है। परफेक्ट Participle क्या होता है, हैविंग प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ठीक। तो प्रेजेंट Participle वर्ब के फर्स्ट फॉर्म लगाने से बनता है और प्रेजेंट Participle में बदलने के लिए दो कंडीशंस हैं। कौन कौन? फर्स्ट कंडीशन है कि फर्स्ट और सेकेंड एक्शंस दोनों क्या हों, साथ साथ हों, तो ऑब्जेक्ट के बाद प्रेजेंट Participle का use करते हैं। और फर्स्ट एक्शन के तुरंत बाद अगर सेकेंड एक्शन हो तो प्रेजेंट Participle का प्रयोग शुरू में करते हैं। और अगर कार्य बीता हुआ है यानी कि पास्ट ऑफ पास्ट है तो पास्ट Participle का प्रयोग उस नाउन से पहले करते हैं जिसको यह विशेषता बताता है या जिसको वह क्वालिफाई करता है। परफेक्ट Participle जो होता है, परफेक्ट Participle, परफेक्ट Participle में क्या होता है, हैविंग प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म से बनता है। हैविंग लगा करके वर्ब का थर्ड फॉर्म कहाँ लगा देंगे, शुरू में, तो क्या बन जाएगा, परफेक्ट Participle. और इसका प्रयोग कब करते हैं, फर्स्ट एक्शन और सेकेंड एक्शन में टाइम लगे, यानी कि दोनों के एक्शन के बीच में क्या होना चाहिए, टाइम लगना चाहिए, तब हम जान जाएंगे कि क्या इसका यूज होगा, परफेक्ट Participle का use होगा। तो हमारा ये पहला एग्जाम्पल हम लिख रहे हैं, एग्जाम्पल ए, ठीक, एग्जाम्पल लिख रहे हैं, थोड़ा सा गौर कीजिएगा। अब ये तीनों कंडीशन में कौन सा कंडीशन अप्लाई हो रहा है उसी के अकॉर्डिंग, उसी को बेस मान करके, उसी को आधार मान करके, ठीक है, कंडीशन के आधार पर ही हम उसको क्या करेंगे, Participle में कन्वर्ट करेंगे। तो एक हमने सेंटेंस लिखा, Ramesh took off his clothes, full stop. Second action है he jumped into the river, ठीक, इसको अगर हमको सिंपल में बदलना है तो कैसे बदलेंगे, ठीक। दूसरा बी वाला सेंटेंस देख लीजिए, Mohan saw the lion, comma, comma नहीं, फुल स्टॉप, ये अलग सेंटेंस होगा और दूसरा सेंटेंस होगा ही रैन अवे, ठीक, इसको भी Simple sentence में बदलना है। तो अगर मान लीजिए ये दोनों सेंटेंस पेपर में आ जाए, ठीक, तो इसको कैसे हम चेंज करेंगे, कैसे हम जानेंगे कि किस में बदलना है, तो ध्यान से देखिए। Ramesh took off his clothes, Ramesh ने अपना कपड़ा निकाला, he jumped into the river, वह नदी में कूद गया। तो अगर ध्यान से हम इसको देखें तो कपड़ा निकालने के बाद आदमी इंतजार नहीं करेगा, क्या होगा, तुरंत कूद जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही फर्स्ट एक्शन कंप्लीट होगा, सेकेंड एक्शन भी क्या हो जाएगा, उसके तुरंत बाद कंप्लीट हो जाएगा। यानी कि फर्स्ट एक्शन के तुरंत बाद क्या हो रहा है, सेकेंड एक्शन हो रहा है। तो कहाँ यूज करेंगे हम, शुरू में। किसका use करेंगे, प्रेजेंट Participle का। तो शुरू में प्रेजेंट Participle लगाने का मतलब जो वर्ब है उसके फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ दें, तो वर्ब क्या है, टुक। टुक वर्ब का फर्स्ट फॉर्म क्या होता है, टेक।
अब हम जानते हैं कि प्रेजेंट Participle कैसे बनता है, वर्ब में आईएनजी जोड़ने से। तो जिस वर्ब का आखिरी अक्षर ई होता है उसको हटा करके तब आईएनजी जोड़ते हैं। Taking off his clothes, comma, अब ही के जगह पे हमको क्या लिखना पड़ेगा, रमेश। क्यों? क्योंकि पहली बार में हम नाउन का प्रयोग करते हैं न कि प्रोनाउन का। Ramesh jumped into the river, ठीक। दूसरा, Mohan saw the lion, he ran away. अब ये बताइए, लायन को देखने के बाद रुकेगा क्या? तुरंत भाग जाएगा, ठीक है। तो वर्ब क्या है, सॉ, फर्स्ट फॉर्म क्या हो जाएगा, सी, I N G जोड़ दिए, सीइंग क्या चीज, the lion, comma, पहली बार में नाम, नाम क्या है, मोहन, ठीक है, मोहन रैन अवे, ठीक। तो ये हो गए दो सेंटेंस हमारे एग्जाम्पल के रूप में। तो ध्यान से देखना यह है कि दोनों में काम तुरंत बाद हो रहा था, इसीलिए हमने प्रेजेंट Participle का दूसरा कंडीशन अप्लाई किया, जिसमें क्या करते हैं, प्रेजेंट Participle को शुरू में यूज करते हैं, ठीक। तो इसी के आधार पर जिस भी कंडीशन पे अप्लाई होना रहेगा, ठीक है, जैसा भी सेंटेंस हमारा दिया होगा उसी को आधार मान करके हम क्या करेंगे, सेंटेंस को सिंपल में या तो प्रेजेंट Participle में या तो पास्ट Participle में या फिर परफेक्ट Participle में बदलेंगे। तो इसको थोड़ा सा गौर कर लीजिएगा कि प्रेजेंट Participle में कब बदलना है, पास्ट Participle में कब बदलना है और परफेक्ट Participle में कब बदलना है, ठीक है। तो हमने मान लीजिए दो एग्जाम्पल दिए, अभी एग्जाम्पल हम मिटा दे रहे हैं ताकि फिर से एग्जाम्पल हम दे सकें, ठीक। तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, हम वो नहीं मिटाएंगे अभी, अगर उसको मिटा देते तो एग्जाम्पल एक ही बार में आ जाता, लेकिन तब फिर समझ में नहीं आएगा कई लोगों को कि कहाँ से बदल दे रहे हैं। जो मान लीजिए भगा भगा के देखेंगे तो उनको और नहीं समझ में आएगा। प्रॉब्लम क्या है ना, जैसे दो मिनट बच्चे देखते हैं, दो मिनट क्या, दो मिनट तो ज़्यादा ही हो गया, उनको सोचते हैं कि कुछ शेरो शायरी हो, तो बाबू ये सब तो आता नहीं है, जो भी है सामने है, ठीक है। अगर इंटरेस्ट है तो देखो, पढ़ने का मन है तो देखो, ठीक है, नहीं तो तुम गलत जगह पे आ गए हो, हमको तो यही लगता है। तुम शेरो शायरी वाला है तो कब कभी सम्मेलन देखो, बोर्ड पेपर तो होना ही है, तो जिसको पढ़ना है वो पढ़ेगा ही। अगला एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। तो आइए अगला एग्जाम्पल हमने लिखा कि Ramya found her purse The purse was lost. एक और example, Sulekha took her dinner, full stop, she went to sleep. Sulekha took her dinner, she went to sleep. तो अब ये दोनों सेंटेंसेस थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे, ठीक है। तो Ramya found her purse, Ramya ने अपना पर्स पाया, काम बीत गया है, फाउंड काम बीत गया है, ठीक है। द पर्स वॉज लॉस्ट, और ये जो पर्स था ये बहुत पहले खो गया था, यानी कि पाने से भी पहले क्या हो गया था, खो गया था। ये खोना किसकी विशेषता बता रहा है, पर्स की। तो जो जिसकी विशेषता बताता है उसके क्या करते हैं, उस जिस नाउन की विशेषता बताता है उसको उसके पहले लिख देते हैं। तो क्या होगा, Ramya found her lost purse, ये हो गया हमारा simple sentence. Sulekha took her dinner, अब इसको समझना है, Sulekha took her dinner, Sulekha ने अपना रात का भोजन किया, शी वेंट टू स्लीप, वह सोने चली गई। तो अब ये देखिए, पहला एक्शन है भोजन करना और दूसरा एक्शन है सोने जाना। तो भोजन करने और सोने में क्या लगेगा, टाइम लगेगा। तो भोजन करना और सोने जाने में क्या होगा, टाइम लगेगा। टाइम लगेगा का क्या मतलब है, हैविंग लगा के वर्ब का थर्ड फॉर्म लिख देंगे। तो शुरू में क्या लिखेंगे, हैविंग, और जो वर्ब दिया है टुक, इसका थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा, taken. Having taken her dinner comma, और फर्स्ट टाइम जब लिखते हैं तो नाउन लिखते हैं, प्रोनाउन नहीं, तो सुलेखा लिखना पड़ेगा, ठीक है। सुलेखा वेंट टू स्लीप, ठीक। तो ये हो गए एग्जाम्पल्स, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा कि Ramya found her purse, the purse was lost. इसमें जो एक्शन था वह बहुत पहले पास्ट का भी पास्ट था, इसी वजह से हमने क्या कर दिया, उस पास्ट Participle को उस नाउन से पहले लिख दिया जिसकी वह विशेषता बता रहा था। जैसे लॉस्ट किसकी विशेषता बता रहा था, पर्स की, तो हमेशा उस लॉस्ट को कहाँ पर यूज कर देंगे, जिसकी वह विशेषता बताएगा। जैसे इस वाक्य में पर्स की विशेषता बता रहा था तो पर्स के पहले लिख दिए। Sulekha took her dinner, she went to sleep. तो taking dinner and going to sleep there will be some time taking, in both the actions. तो दोनों जो एक्शंस हैं उन दोनों के बीच में क्या लगेगा, टाइम स्पेंड होगा या टाइम लगेगा कुछ, ठीक है। तो उन दोनों में टाइम टेकिंग हो रहा है, थोड़ा समय लग रहा है। तो जब फर्स्ट और सेकंड एक्शन में क्या लगे, टाइम लगे, समय लगे, ठीक है, समय लगेगा। जब दोनों एक्शन के बीच में क्या लगे, समय लगे, तो क्या करते हैं, परफेक्ट Participle का प्रयोग शुरू में कर देते हैं। तो हैविंग लगा करके वर्ब का थर्ड फॉर्म लिख दिए, हर डिनर, सी के जगह पे सुलेखा, वेंट टू स्लीप। ये हो गया दो दो सेंटेंसेस के, ठीक है।